Long wall short wall method से हमने एक क्वेश्चन किया था। अब हम एक और क्वेश्चन करेंगे। ये प्लान है उस क्वेश्चन का। इसमें टू रूम्स है, एक वरांडा, एक हॉल और एक किचन है, ठीक है। तो लॉन्ग वॉल जो हम लेंगे सबसे पहले वो होगी हॉरिजॉन्टल वॉल्स। हॉरिजॉन्टल ये वाली तीन वॉल्स हैं, ये तीनों की तीनों हमारे पास होगी लॉन्ग वॉल्स, ठीक है। इनकी जो लेंथ है वो सबसे ज़्यादा है, इसलिए हमने इनको लॉन्ग वॉल ले लिया। ये तीनों की तीनों सेम इनकी मेजरमेंट है लेंथ की। और शॉर्ट वॉल जो होगी, अब यहाँ पे ये वाली जो वॉल है इसमें अगर हम देखें तो ये जो वॉल है इसका वर्टिकल है फोर मीटर, मतलब कि यहाँ से यहाँ ये फोर मीटर है, और ये जो है यहाँ से यहाँ ये आ गई थ्री मीटर, मतलब कि ये जो है ये बड़ी है इस वॉल से, ठीक है। तो इसको हम ले लेते हैं। शॉर्ट वॉल्स मैंने दो कंसिडर की हैं, ये एस वन होगी और ये एस टू होगी। दो कंसिडर करने से बेटर है आप ये भी लिख सकते हो walls on the side of veranda, hall and kitchen, ये लिख सकते हैं हम एस टू की जगह, एस वन की जगह हम शॉर्ट वॉल लिख देंगे, ठीक है। तो मैंने इसको थोड़ा शॉर्ट करने के लिए इस तरीके से लिखा हुआ। तो ये हमारी हो गई, ये वाली लॉन्ग वॉल है, ये तीनों की तीनों हमारे पास लॉन्ग वॉल है। ये शॉर्ट वॉल है जो सेकंड वाली शॉर्ट, फर्स्ट वाली शॉर्ट वॉल है, ये आ गई, ये तीन है। और फिर उसके बाद हमारे पास एस टू जो है शॉर्ट वॉल, ये आ गई हमारे पास ये, ठीक है, ये सारी एस टू होगी शॉर्ट वॉल। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसकी लेंथ निकालते हैं सेंटर टू सेंटर। तो सेंटर टू सेंटर लेंथ के लिए ये यहाँ से यहाँ अगर हम कंसिडर करें लॉन्ग वॉल को तो 0.3 डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा, क्योंकि इसकी थिकनेस, वॉल की थिकनेस है 0.3 मीटर। वॉल में से ये इसको सेंटर टू सेंटर कट करना है, तो मतलब कि यहाँ से मिडल से कट करेंगे तो ये सेंटर टू सेंटर की बात चलेगी, ये आ जाएगा 0.3 डिवाइडेड बाय टू। फिर उसके बाद ये आ गया हॉरिजॉन्टल थ्री मीटर, यहाँ से यहाँ थ्री मीटर, फिर उसके बाद 0.3 की वॉल आ गई बीच में, फिर उसके बाद आ गया हमारे पास फाइव मीटर हॉरिजॉन्टल, ठीक है, फिर उसके बाद 0.3 डिवाइडेड बाय टू ये पोर्शन आ गया, ये हमारे पास होगी लॉन्ग वॉल, इसकी लेंथ होगी 8.6 मीटर सेंटर टू सेंटर, ठीक है। ये लॉन्ग वॉल होगी। शॉर्ट वॉल की बात हम अब कर लेते हैं। शॉर्ट वॉल जो इसको वन ले लिया हमने, एस वन जो है शॉर्ट वॉल को, उसकी लेंथ है हमारे पास वर्टिकल फोर मीटर आ गई। फोर मीटर मतलब ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट थ्री जो डिवाइडेड बाय टू दोनों साइड से हम प्लस करेंगे, ये प्लस कर दिया, ये आ गया फोर पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है। और यहाँ इसकी सेंटर टू सेंटर हम ले लेते हैं दूसरी वाली शॉर्ट वॉल की, वो जाएगी यहाँ पे वर्टिकल जो है वो आ गया three metre, three metre plus zero point three divided by two दोनों साइड से, तो ये आ जाएगा three point three metre centre to centre, ठीक है। इन सब की सेंटर टू सेंटर मैंने लेंथ निकाल ली है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्वांटिटीज़ निकालते हैं। ये क्वांटिटीज़ के लिए मैंने लिख के रखा हुआ है यहाँ पे लेंथ हमारी सेंटर टू सेंटर क्या होगी। अब एक्सकवेशन कर के लिए earth work in excavation and foundation, long wall जो है फर्स्ट वाली, इसके नंबर कितने होंगे एक्सकवेशन के लिए, तो वैसे भी ये मतलब वॉल तीनों की तीनों जो हैं इनमें से कोई भी डॉटेड नहीं दिख रही है, तो ये तीनों ही कंसिडर होंगी। तो नंबर आ गया इसका थ्री।
ठीक है? और लेंथ जो है, अब लेंथ कितनी होगी? सेंटर टू सेंटर लेंथ है 8.6 मीटर, सेंटर टू सेंटर होगी और ये जो कंक्रीट में फाउंडेशन में जो कंक्रीट होगा, ये है 0.9 मीटर। इसको हम दोनों साइड से, दोनों साइड से प्लस करेंगे। 0.9 डिवाइडेड बाय टू को हम दोनों वाली साइड से प्लस कर देंगे। तो ये आ जाएगा हमारे पास 8.6 plus 0.9 divided by two plus 0.9 divided by two, ठीक है? इसकी वैल्यू आएगी हमारे पास 9.5, ठीक है? ये आ गई हमारे पास लेंथ। फिर उसके बाद विड्थ, विड्थ की फिर उसके बाद हम शॉर्ट वॉल को कर लेते हैं पहले, ठीक है? क्योंकि विड्थ और हाइट और ये सब कुछ तो सेम ही होगा इनका। तो शॉर्ट वॉल जो होगा, शॉर्ट वॉल अब हम देख लेते हैं, ये आ गई फोर मीटर, हमने ये निकाल के रखा है पहले से centre to centre. Short wall जो है फोर पॉइंट थ्री मीटर है, ठीक है? तो शॉर्ट वॉल में, लॉन्ग वॉल में हमेशा ऐड करना है, शॉर्ट वॉल में सब्ट्रैक्ट करना होता है। Four point three minus zero point nine divided by two minus zero point nine divided by two, मतलब कि दोनों साइड से हमने क्या किया, क्योंकि ये ऐड किया हुआ था, यहाँ पे भी हमने ऐड किया था, इस वाली टाइम पे भी ऐड किया था, तो दोनों साइड से हमने माइनस कर दिया, ठीक है? Zero point nine divided by two दोनों साइड से माइनस कर दिया। और ये शॉर्ट वॉल कितनी है, वन टू थ्री, थ्री है, थ्री है तो इसको हम थ्री लिख देते हैं। और शॉर्ट वॉल की हमारे पास लेंथ आ गई थ्री पॉइंट फोर, ठीक है? और शॉर्ट वॉल जो सेकंड है हमारे पास, सेकंड वाली जो शॉर्ट वॉल है, इसकी हमारे पास सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है 3.3, और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी यही सेम चीज़ minus zero point nine divided by two minus zero point nine divided by two, ठीक है? ये आ जाएगा हमारे पास। अब ये वॉल्स कितनी होंगी पहले तो यहाँ पे डॉटेड है, मतलब वरांडा के आगे वॉल जो है सुपर स्ट्रक्चर में वॉल नहीं होगी, बट फाउंडेशन तो डलेगी ही इसकी, इसीलिए उस टाइम पे हम इसको कंसिडर करेंगे। तो one two three four, four आ गई, मतलब कि यहाँ पे फोर आ जाएगा और इसकी जो है ये लेंथ हो जाएगी टू पॉइंट फोर, ठीक है? और जो विड्थ है हमारे पास, अब हम विड्थ कितनी लेंगे, ये ये जो कंक्रीट हम फाउंडेशन में डालेंगे ये सबसे ज़्यादा हमारे पास विड्थ है, इसीलिए हम इसको कंसिडर करेंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन, ठीक है? ये लिख दिया ज़ीरो पॉइंट नाइन, ज़ीरो पॉइंट नाइन। फिर उसके बाद हाइट, हाइट जो होगी हमारे पास ग्राउंड लेवल, ये मैंने दिखाया हुआ है, ये ग्राउंड लेवल है, तो इसके नीचे वाली जितने भी पोर्शन है zero point two plus zero point two plus zero point two, यानी कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगी तीनों के लिए, ज़ीरो पॉइंट सिक्स तीनों के लिए। अब क्वांटिटीज़ आ जाएंगी fifteen point three nine Five point five zero eight, five point one eight four, ठीक है, ये आ गया। फिर उसके बाद है कंक्रीट इन फाउंडेशन। अब कंक्रीट जो है इसी की तो हमने डायमेंशन ली थी, मतलब इसकी जो हमने विड्थ दी इसी की ली थी ना, मतलब तो इसका मतलब ये है कि इस कंक्रीट में बिल्कुल सेम क्वांटिटीज आएंगी except for its depth. Depth जो होगी 0.2 जो हो जाएगी और बाकी सब कुछ सेम होगा, मतलब क्वांटिटीज़ तो ऑफकोर्स अलग होंगी होंगी और बाकी जो पोर्शन होगा वो सेम होगा। ये आ गया थ्री थ्री फोर और nine point five, three point four, two point four और zero point nine, zero point nine, zero point nine और ये आ जाएगा यहाँ पे 0.2, बाकी सब सेम है ना। और क्वांटिटीज़ जो होंगी वो ऑफकोर्स चेंज हो जाएंगी। क्वांटिटीज़ हमारे पास आती हैं 5.13, फिर उसके बाद 1.836, 1.728, ठीक है, ये आ गया कंक्रीट इन फाउंडेशन। इसके बाद है brick work in foundation and plinth. Plinth में और, अ, फाउंडेशन में जो ब्रिक वर्क होगा, मतलब ये वाला पोर्शन, ठीक है। अब हम कंसिडर करते हैं फर्स्ट फुटिंग को। फर्स्ट फुटिंग जो है ये वाली हो गई फर्स्ट फुटिंग, ठीक है। इसकी जो हमारे पास डेप्थ है 0.2 मीटर है, है ना, ये डेप्थ हो गई, और इसका जो हमारे पास विड्थ है 0.6 है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जो सेंटर टू सेंटर लेंथ थी ये है ना 8.6, और ये जो हमने लिखी हुई है यहाँ पे, इसी में हम क्या करेंगे, यही 0.9 हम पहले प्लस माइनस कर रहे थे, 0.9 divided by 2 plus minus कर रहे थे, अब हम 0.6 डिवाइडेड बाय 2 प्लस माइनस करेंगे, ठीक है। तो हम कंसिडर कर लेते हैं, यहाँ पे आ गया पहले 8.6, फिर 4.3, फिर उसके बाद 3.3। तो हम इसमें प्लस करेंगे 0.6 divided by 2 plus 0.6 divided by 2, और यहाँ पे आ जाएगा minus zero point six divided by two minus zero point six divided by two minus zero point six divided by two minus zero point six divided by two. इस तरीके से हमारे पास इसकी सेंटर टू सेंटर लेंथ आ जाएगी, सेंटर टू सेंटर लेंथ हो जाएगी हमारे पास, ये हमारे पास आ जाएगी। पहले तो लॉन्ग वॉल कितनी है, लॉन्ग वॉल हमारे पास 3 है, शॉर्ट वॉल हमारे पास 3 है, और ये सेकंड वाली शॉर्ट वॉल 4 है। अभी तक हम सुपर स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहे हैं, हम फाउंडेशन की बात कर रहे हैं, इसीलिए ये 4 है, सेकंड वाली जो शॉर्ट वॉल है इसीलिए ये 4 है। अगर हम सुपर स्ट्रक्चर की बात करेंगे, जब हम करेंगे तो उसमें हो जाएगी ये, ये एक, ये जो वॉल है यहाँ पे वॉल नहीं है तो इसीलिए ये डिडक्ट हो जाएगी, ये 3 हो जाएंगी, ठीक है। ये हो गया 3 3 4, और फिर उसके बाद हमारे पास जो लेंथ है वो आ जाएगी, ये आ जाएगी हमारे पास 9.2, 3.7, 2.7, ठीक है। और ये विड्थ आ जाएगी, विड्थ कितनी होगी विड्थ हो जाएगी हमारे पास zero point six zero point six zero point six और ज़ीरो पॉइंट सिक्स और डेप्थ है zero point two zero point two zero point two ठीक है? फिर उसके बाद अब क्वांटिटी क्वांटिटी हो जाएगी हमारे पास three point three one two ठीक है? और one point three three two और वन पॉइंट टू नाइन सिक्स ये हो जाएगी। अब सेकंड फुटिंग की बात कर लेते हैं। सेकंड फुटिंग ये वाली है, इसमें विड्थ जो है वो अलग है ज़ीरो पॉइंट फाइव ठीक है? तो ये, यही नंबर आ गया length long wall short wall का, ये आ जाएगा three four three three four same ही रहेगा तीनों के लिए, ठीक है? प्लिंथ में भी सेम ही रहेगा ये। फिर उसके बाद हम, अब हम लेंथ की बात करेंगे तो लेंथ आ जाएगी eight point six plus zero point five आ जाएगा अब, ठीक है? Divided by two plus zero point five divided by two फिर उसके बाद four point three minus zero point five divided by two minus zero point five divided by two ठीक है? Three point three minus zero point five divided by two minus zero point five divided by two ठीक है? ये हो जाएगा। और फिर उसके बाद हमारी जो लेंथ बनेगी, ये ये जो है, ये बन जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगी नाइन पॉइंट वन। अगर हम ध्यान से देखें तो ये इसमें से एक डिडक्ट हो गया, ठीक है? मैक्सिमम टाइम्स ऐसा होता है क्योंकि ये सिक्स है तो ये फाइव है, ये फोर है तो उसकी वजह से ये मैक्सिमम टाइम्स क्या होगा? नाइन पॉइंट टू ये जो है, ये लॉन्ग वॉल जो है, इसकी ये लेंथ डिडक्ट हो जाएगी और इसकी शॉर्ट वॉल्स जो होंगी, इनकी लेंथ ऐड होती जाएगी मतलब बड़ी हो जाएगी। ये थ्री पॉइंट सेवन था, यहाँ पे आ जाएगा थ्री पॉइंट एट ठीक है? और यहाँ पे आ जाएगा टू पॉइंट एट और इसकी जो लेंथ हमारे पास विड्थ होगी पहले ज़ीरो पॉइंट सिक्स थी इसके बाद ज़ीरो पॉइंट फाइव फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव फिर से ज़ीरो पॉइंट फाइव और विड्थ विड्थ बिल्कुल सेम ज़ीरो पॉइंट टू ही है। ये आ गई zero point two zero point two zero point two quantities आ गई हमारे पास two point seven three one point one four और वन पॉइंट वन टू ठीक है? ये हो गई। फिर उसके बाद हमारे पास प्लिंथ वॉल प्लिंथ कौन सी है? ये पोर्शन ठीक है? प्लिंथ वॉल जो है, इसमें लॉन्ग वॉल कौन सी हो जाएगी? पहले इसको थोड़ा सा मैं शिफ्ट कर देती हूँ। लॉन्ग वॉल जो हो जाएगी हमारे पास, लॉन्ग वॉल ये भी नंबर तो सेम ही रहेंगे, थ्री थ्री फोर, ठीक है? तो लॉन्ग वॉल जो हो जाएगी हमारे पास, लॉन्ग वॉल के लिए ज़ीरो एट पॉइंट सिक्स, इसमें क्या करना है, प्लस ज़ीरो पॉइंट फोर, वही same procedure, zero point four divided by two plus zero point four divided by two, ये दोनों साइड से किया हमने, ठीक है? और फिर उसके बाद फोर पॉइंट थ्री और थ्री पॉइंट थ्री के लिए माइनस कर देना है zero point four divided by two, zero point four divided by two.
Minus zero point four divided by two. तो इसकी लेंथ आ जाएँगी इनकी, इसकी आ जाएगी नाइन। इसमें भी सेम एक एक सब्ट्रैक्ट हो गया, ज़ीरो पॉइंट वन जो है वो सब्ट्रैक्ट हो गया और यहाँ पे ऐड हो रहा है। थ्री पॉइंट नाइन हो जाएगा, ये टू पॉइंट नाइन हो जाएगा। और ये हमारे पास है विड्थ जो है zero point four, zero point four और ज़ीरो पॉइंट फोर। डेप्थ हो जाएगी हमारे पास, पहले ज़ीरो पॉइंट टू थी, अब ज़ीरो पॉइंट फोर है डेप्थ भी, ठीक है। तो ये आ जाएगी zero point four, zero point four, zero point four. और हमारे पास क्वांटिटी आ जाती है four point three two, one point eight seven two और वन पॉइंट एट फाइव सिक्स, ठीक है। अब मैं रेड पेन से टोटल जो क्वांटिटीज़ हैं वो भी लिख देती हूँ। इस वाले में आ जाएगा twenty six point zero eight two और इस वाले में हो जाएगी eight point six nine four और इसमें जो टोटल आ जाएगी वो टोटल हो जाएँगी eighteen point nine seven eight, ठीक है, ये हो जाएगा। और इसके बाद हमारे पास जो अगली क्वांटिटीज़ हैं, इसके बाद जो पोर्शन होगा, अब सुपर स्ट्रक्चर की बात चलेगी, तो इसमें हमें एक कुछ चीज़ें जो हैं इमेजिन करके चलनी पड़ेंगी, ठीक है। अब अगर हम brick work in super structure की बात करें तो अगर हम देखें यहाँ पे ब्रिक वर्क डोर में तो नहीं होगा, मतलब जहाँ डोर होगा वहाँ पे ब्रिक वर्क तो नहीं होगा, मतलब ब्रिक्स नहीं होंगी वहाँ पे डोर की जगह हमारे पास वुडन वर्क होगा, वुड के डोर्स हो सकते हैं, मेटल के डोर्स हो सकते हैं। तो मतलब यहाँ पे हमारा जो है डोर नहीं होगा, इसका मतलब यहाँ पे डिडक्शन आएगी। विंडो जो हो गया, सेम विंडो के लिए भी जितना पोर्शन में विंडो होगी वहाँ पे ब्रिक वर्क नहीं होगा, वहाँ पे वुडन वर्क हो सकता है, मेटल की भी वर्क हो सकता है, ठीक है। तो मतलब कि यहाँ पे विंडो और डोर में डिडक्शन करनी पड़ेगी। और जो वरांडा है, वरांडा की हमने बात की थी, ये शुरू वाला जो पोर्शन है यहाँ पे ब्रिक्स नहीं होंगी, मतलब वॉल नहीं होंगी यहाँ पे, कॉमन सी बात है, ये ओपन होगा तो यहाँ पे वॉल नहीं होगी, फाउंडेशन में सिर्फ थी ये, तो अब यहाँ पे वॉल नहीं होगी, तो इसको भी हमें डिडक्ट करना पड़ेगा। तो हम स्टार्ट कर देते हैं। डोर का साइज़ है 1.1 इंटू टू पॉइंट वन और विंडो का साइज़ है 1.2 इंटू वन पॉइंट फोर, ठीक है। और वॉल की थिकनेस तो पता ही है 0.3 मीटर है, और जनरली 0.3 लेते हैं, कभी-कभी चेंज भी हो सकती है, वो आपको सेक्शनल व्यू से दिख जाएगा। 0.3 यहाँ पे दी हुई है, तो ये हम देख के चलते हैं। अब हम देखते हैं लॉन्ग वॉल जो है, लॉन्ग वॉल कितनी होंगी, थ्री होंगी, है ना। सुपर स्ट्रक्चर में three long wall. Short wall कितनी होंगी, short wall थ्री होंगी। और हमारे पास सेकंड वाली जो शॉर्ट वॉल है, ये फर्स्ट वाली शॉर्ट वॉल होगी, ठीक है, और सेकंड वाली जो शॉर्ट वॉल थी ये वाली थी। अब यहाँ पे ये वाला वॉल जो है ये पूरी की पूरी इंक्लूड ही नहीं की है हमने, तो हम इसको इंक्लूड ही नहीं करेंगे, ये तीन जो है सिर्फ थ्री हो जाएंगी, ठीक है। शॉर्ट वॉल सेकंड होगी थ्री। फिर उसके बाद आता है हमारे पास लेंथ। तो लेंथ जो होगी हमारे पास, लेंथ के लिए centre to centre length plus minus wall thickness.
दोनों साइड से हम प्लस करते थे zero point nine divided by two या फिर zero point six zero point five जो भी था, इस केस में है ज़ीरो पॉइंट थ्री है है ना? Plus zero point three divided by two plus minus करना है, ठीक है? डिवाइडेड बाई टू दोनों साइड से प्लस माइनस करना तो वो ज़ीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा, इसलिए मैंने सीधे वॉल थिकनेस लिख दिया। अब फर्स्ट वाले के लिए बात कर लेते हैं, हमारे पास आ जाएगा एट पॉइंट सिक्स आ जाएगी पहले और फोर पॉइंट थ्री और थ्री पॉइंट थ्री ठीक है? इसमें हमने वॉल थिकनेस को प्लस करना है, इसमें दोनों में माइनस करना है। हम ये भी कर सकते हैं zero point three divided by two plus zero point three divided by two और या फिर हम ये भी कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों का सम तो वैसे ही आने वाला है ज़ीरो पॉइंट थ्री तो इसको हम सीधे ज़ीरो पॉइंट थ्री ही कर देते हैं। इसका जो आंसर आएगा वो हो जाएगा हमारे पास एट पॉइंट नाइन हो जाएगा और यहाँ पे डिडक्ट करना है तो फोर पॉइंट ज़ीरो आ जाएगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। ये आ गई लेंथ। फिर उसके बाद हमारे पास है विड्थ। विड्थ जो होगी हमारे पास सुपर स्ट्रक्चर की बात है तो ये आ गया प्लिंथ के ऊपर वाला, ये आ गया थ्री मीटर, ठीक है। विड्थ आ गई थ्री मीटर, तीनों में सेम। हाइट जो होगी या फिर डेप्थ जो थी, पहले हम डेप्थ ले रहे थे, अब हम, हम अब तो हाइट हो जाएगी क्योंकि सुपर स्ट्रक्चर की बात चल रही है, तो हाइट हो जाएगी हमारे पास, सॉरी विड्थ जो है, विड्थ हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट थ्री, ये हाइट है, ये जो मैंने पहले लिखी थी थ्री मीटर, ये हाइट थी, ठीक है। विड्थ जो हो जाएगी ज़ीरो पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है। विड्थ क्यों होगी ज़ीरो पॉइंट थ्री, <clears throat> ये जो है ये ज़ीरो पॉइंट थ्री विड्थ होगी, हाइट जो है ये है थ्री मीटर, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्वांटिटी निकालते हैं, ये आ जाएगी ट्वेंटी फोर पॉइंट ज़ीरो थ्री, ये आ जाएगा टेन पॉइंट एट और ये आ जाएगा एट पॉइंट वन। इसके बाद जो डिडक्शन की मैं बात कर रही थी, तो डिडक्शंस जो होंगी डोर्स की, डोर्स की डिडक्शन होंगी विंडो की। डोर जो है हमारे पास one two three four, four doors हैं और विंडोज़ कितनी है one two three four, four windows हैं, ठीक है। विंडोज़ फोर हो गई, डोर्स भी फोर हो गए। अब इनकी लेंथ कितनी है, लेंथ जो है अब यहाँ पे जो ये साइज़ दिया होता है ये हो जाता है हमारे पास लेंथ इनटू हाइट, ठीक है। हमेशा याद रखना है कि ये लेंथ इनटू हाइट होता है, ठीक है। ये है लेंथ और ये हाइट, ये एच मैंने लिखा था हॉरिजॉन्टल के लिए, ठीक है, बट आपको याद इस तरीके से रखना है, ये लेंथ इनटू हाइट, ठीक है। तो लेंथ आ जाएगा वन पॉइंट वन डोर की है, विंडो की है वन पॉइंट टू, ठीक है, ये हो जाएगी लेंथ। फिर उसके बाद है हमारे पास विड्थ, विड्थ हमारे पास सेम रहेगी, ठीक है, विड्थ आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट थ्री और ज़ीरो पॉइंट थ्री। हाइट जो है, अब हाइट ये है टू पॉइंट वन और वन पॉइंट फोर, इनके लिए टू पॉइंट वन इधर ज़ीरो लिख देती हूँ, और वन पॉइंट फोर ठीक है, ये हाइट होगी। अब क्वांटिटी कितनी आएगी? क्वांटिटी आ गई two point seven seven two two point zero one six ठीक है, इसको हम करेंगे डिडक्शन है तो इसमें हम माइनस साइन लगा सकते हैं कि ये डिडक्शन है, ठीक है। ये मैं दिखा देती हूँ, आपकी मर्ज़ी आपको लगाना है नहीं, बट डिडक्ट करना मतलब माइनस करना है इस पोर्शन में से इसको। इसके बाद है लिंटल्स, तो लिंटल्स के लिए हमारे पास नंबर कितने, जितने डोर उतने ही लिंटल्स होंगे, है ना, विंडोज़ में भी सेम, तो फोर फोर। और लेंथ जो होगी हमारे पास, लेंथ क्या होगा, जैसे कि मैंने बोला था थोड़ा सा डोर से ज़्यादा और विंडो से भी थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि यहाँ पे 1.1 है तो 0.3 हम इसमें ऐड कर देंगे, तो ये आ जाएगा 1.4 और ये आ जाएगा 1.2 है तो 1.6 है ना, <coughs> 1.6 नहीं आएगा, 1.5 आएगा, वेट, ठीक है। फिर उसके बाद विड्थ जो हो जाएगी 0.3, 0.3 और ये आ जाएगा 0 पॉइंट, हमारे पास हाइट कितनी होगी, हाइट मैंने बोला था 15 सेंटीमीटर है, तो 1.5, 0.15, 0.15, ये आ जाएगा 2.7, ये आ जाएगा 0.0.252, ठीक है, ये आ जाएगा 0.252 और ये भी, ये आ जाएगा 2.29 लिख देते हैं, ठीक है। इसको डिडक्ट करना है तो ये आ जाएगा माइनस, दोनों में माइनस आ जाएगा, ठीक है। और इसकी वैल्यू आएगी हमारे पास, टोटल जो हमारे पास आएगी, मतलब ये आ गई क्वांटिटी थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स लिख देते हैं, ठीक है, ये आ गई हमारे पास। फिर उसके बाद है हमारे पास damp proof course DPC. DPC में आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी जहाँ पे भी वॉल होंगी हर जगह डीपीसी जो है प्लिंथ के ऊपर, यहाँ पे इस पोर्शन में यहाँ पे डीपीसी हमेशा अप्लाई किया जाता है या फिर लगाते हैं। तो जो लगा देंगे डीपीसी, अब वो डोर जो होगा, डोर्स जो होंगे उनके नीचे डीपीसी नहीं आएगा, है ना, मतलब उसके वहाँ पे वॉल थोड़ी ना होंगी, तो इसीलिए डीपीसी वहाँ नहीं आएगा जहाँ जहाँ डोर्स होंगे, ठीक है। तो और अगर हम विंडो की बात करें तो एक सपोज़ ये घर है, अगर हम डिस्कस करने तो ये सपोज़ घर है और यहाँ पे विंडो है और प्लिंथ वॉल यहाँ है, तो डी वॉल मतलब जो हमारे पास विंडो है वो काफ़ी ऊपर है, लेकिन प्लिंथ वॉल तो है ही यहाँ पे और वॉल भी है, तो यहाँ पे डीपीसी आ जाएगा। इसीलिए विंडोज़ वाले पोर्शन में हम डिडक्शन नहीं करेंगे, सिर्फ डोर वाले पोर्शन में करेंगे। और वरांडा में तो ऑफकोर्स है ही नहीं वॉल, तो हम वो भी नहीं लेंगे, ठीक है। तो हम लॉन्ग वॉल short wall देख लेते हैं कितनी होंगी। लॉन्ग वॉल हो जाएंगी थ्री, और शॉर्ट वॉल हो जाएगी हमारे पास थ्री सेकेंड वाली शॉर्ट वॉल ये थ्री हो जाएँगी और ये जो थर्ड वाली है मतलब ये जो सेकंड वाली शॉर्ट वॉल है, ये फ़र्स्ट वाली शॉर्ट वॉल थी तो ये ये आ जाएगी हमारे पास थ्री क्योंकि वेरांडा वाला हमने पोर्शन लेना ही नहीं है। ये आ गया। फिर उसके बाद हमारी लेंथ हो जाएगी लेंथ हो जाएगी लॉन्ग वॉल की लेंथ जो हो जाएगी लेंथ और विड्थ इसमें सेम होगी प्लिंथ वॉल की तरह, जितनी प्लिंथ वॉल में थी उतनी ही इसमें होंगी। अब प्लिंथ वॉल में कितनी थी वो हम कैलकुलेट भी कर सकते हैं या फिर हम क्या कर सकते हैं, सीधे देख के लिख भी सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है, मैं लिख के लिख देती हूँ फिर से यहाँ पे eight point six plus zero point four divided by two plus zero point four divided by two फिर उसके बाद four point three minus zero point four divided by two minus zero point four divided by two three point three minus zero point four divided by two minus zero point four divided by two. तो इनकी वैल्यूज़ क्या आती हैं? वैल्यू हो जाएगी नाइन और थ्री पॉइंट नाइन और टू पॉइंट नाइन, ठीक है, ये आ जाएगी। फिर उसके बाद हमारे पास जो विड्थ होगी इसकी बिल्कुल वही सेम टू सेम प्लिंथ की तरह ज़ीरो पॉइंट फोर, लेंथ और विड्थ दोनों सेम होगी, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो zero point four, zero point four, ठीक है। इसके बाद जो है हमारे पास डेप्थ, डेप्थ की डीपीसी की थिकनेस बहुत कम होती है, बहुत ज़्यादा कम होती है, तो नेग्लिजिबल लेके चलेंगे इसको, हम इसको यहाँ पे कंसिडर ही नहीं करेंगे, ठीक है। ये हो गया। फिर उसके बाद अब हम क्वांटिटीज़ लिख देते हैं। क्वांटिटीज़ हमारे पास आ जाएंगी ten point eight, four point six eight और ये आ जाएगी थ्री पॉइंट फोर एट, ठीक है। फिर उसके बाद है डिडक्शंस। अब हम डिडक्शन कौन सी जगह पे करेंगे, सिर्फ डोर वाली जगह पे करेंगे, क्योंकि वेरांडा को तो हमने पहले ही हमने हटा दिया था, उसको लिया ही नहीं था, और सिर्फ हम डोर को लेंगे। तो डोर की डोर सिल्स जो होंगी, मतलब उसके जो बेस होगा वहाँ पे पोर्शन जो होगा उसको हम ले लेंगे। फोर डोर्स हैं इसीलिए फोर इंटू लेंथ हो जाएगी वन पॉइंट वन जो डोर की लेंथ है। फिर उसके बाद होगा ज़ीरो पॉइंट फोर वही थिकनेस, आई मीन हाँ ब्रेथ जो होगी उसकी वही ज़ीरो पॉइंट फोर। फिर उसके बाद हाइट को एक्सक्लूड कर दिया, मतलब कि नेग्लिजिबल है, और यहाँ पे आ जाएगा ये minus one point seven six. तो टोटल क्वांटिटी ये हो जाएगी, इसको मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये आ जाएगी सेवनटीन पॉइंट टू ऑलमोस्ट ये आ जाएगा, और मीटर स्क्वायर में होगा, ये मीटर स्क्वायर में होगा। इससे पहले जितना भी था हमारे पास मीटर क्यूब में था, अब तक मीटर क्यूब में था, अब ये मीटर स्क्वायर में आ गया। इसके बाद हमें चीज़ें एनालाइज करनी पड़ेंगी कि ये मीटर स्क्वायर में होगा क्यों कि आ, मतलब मीटर स्क्वायर में होगा या मीटर क्यूब में होगा, वो कैसे पता चलेगा? जब हाइट नहीं होगी या कोई एक डायमेंशन होगी नहीं तब वो मीटर स्क्वायर ही होगा, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद हमारे पास है सीमेंट सैंड प्लास्टरिंग अब इसके बाद जो सीमेंट सैंड प्लास्टरिंग है, ये दोनों साइड होगी, आउटसाइड भी होगी, इनसाइड भी होगी वॉल्स पे, ठीक है। तो सीमेंट सैंड प्लास्टरिंग में हमें लॉन्ग वॉल के लिए क्या लेना पड़ेगा, इसके लिए मैंने खुद ही फार्मूला बनाया है। ये आप अपनी मर्ज़ी से, आपको हमेशा हर टाइम फार्मूले खुद ही बनाते चलना पड़ेगा, इजी अगर आपको करना होगा काम को। तो ये हो जाएगा सेंटर टू सेंटर, तो यहाँ से यहाँ तक लेंथ है, आउटसाइड की बात कर रहे हैं अगर हम, सेंटर टू सेंटर इतना है, इसमें इतना पोर्शन और इतना पोर्शन, यानी कि 0.3 डिवाइडेड बाय 2 जो है उसको टू टाइम्स अगर हम कर दें तो हमारे पास आ जाएगी लॉन्ग वॉल जो है उसमें कितनी प्लास्टरिंग होनी है, यहाँ से यहाँ तक पूरे पे होगी ना आउटसाइड, तो वो हो जाएगा plus wall thickness, centre to centre plus wall thickness, ठीक है, ये आ जाएगी लॉन्ग वॉल के लिए। अब हम शॉर्ट वॉल पहली वाली के लिए बात कर लेते हैं। ये आ जाएगी यहाँ से, मतलब कि ये जो इसका सेंटर है और जो ये सेंटर है हमारे पास, ये वाला डिस्टेंस है सेंटर टू सेंटर। अब इसमें हम अगर ज़ीरो पॉइंट जो है थ्री बाई टू ऐड कर दें तो मतलब कि यहाँ से यहाँ इतने पोर्शन में ये हमारे पास प्लास्टरिंग हो जाएगी आउटसाइड के लिए, मतलब कि wall thickness divided by two को अगर हम ऐड करें तो ये फर्स्ट वाली के लिए हो जाएगा, फर्स्ट वाली साइड वॉल के लिए हो जाएगा, आ, मतलब शॉर्ट वॉल के लिए हो जाएगा, ठीक है। और जो सेकंड वाली शॉर्ट वॉल है अगर हम इसको कंसिडर करें तो ये यहाँ से यहाँ तक हमारे पास ऑलरेडी है, इसमें भी अगर हम wall thickness divided by two add करें तो ये हमारे पास पूरा टोटल जो है हमारे पास आ जाएगा, थिकनेस जितनी, आ, मतलब कि लेंथ जो है पूरी आ जाएगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमने ये मैंने खुद ही फार्मूला डेवलप किया आउटसाइड के लिए भी, और आपको अगर ये मतलब अपने तरीके से भी कर सकते हैं, हर एक रूम को एक एक रूम को लेके भी हम कर सकते हैं और उस तरीके से भी कर सकते हैं, इस तरीके से भी करना है तो आपको खुद ही फार्मूलाज मतलब बनाने पड़ेंगे, उसको देख के, प्लान को देख के आपको बनाना पड़ेगा कि किस कितना हम वॉल थिकनेस ऐड करें, सब्ट्रैक्ट करें, डिवाइड बाय टू करें या क्या करें, उस हिसाब से आपको खुद ही बनाने पड़ेंगे ये फार्मूलाज, ठीक है। अब मैं लॉन्ग वॉल के लिए लिखती हूँ। लॉन्ग वॉल हमारे पास तीन है, ठीक है। शॉर्ट वॉल जो है पहली वाली जो है वो हमारे पास कितनी है, वो भी तीन है, और शॉर्ट वॉल यहाँ पे तो वैसे भी कुछ नहीं है तो ये भी तीन हो गई। लेंथ हमारे पास है, लेंथ आ जाएगी centre to centre plus wall thickness, यानी कि 8.6 प्लस 0.3 यानी कि 8.9। शॉर्ट वॉल की लेंथ हो जाएगी 4.3 प्लस इसमें आ जाएगा wall thickness divided by two, मतलब कि point three divided by two, और दूसरी वाली के लिए भी point three divided by two, ठीक है। ये आ जाएगा 4.6 और ये आ जाएगी 3.6, ठीक है। ये हमारे पास आ गई लेंथ। अब विड्थ कितनी होगी, विड्थ जो होगी वो नेग्लिजिबल होगी, इसकी विड्थ बिल्कुल नेग्लिजिबल होगी। हाइट जो होगी, हाइट हो जाएगी हमारे पास जितनी सुपर स्ट्रक्चर की हाइट है थ्री, तीनों पे थ्री आ जाएगी, ठीक है। अब क्वांटिटी जो आएगी इसमें 80.1 और यहाँ पे आएगा 41.4, 32.4। इसके बाद है इनसाइड के लिए, तो इनसाइड के लिए हमें अलग से फॉर्मूला पहले बनाना पड़ेगा। लॉन्ग वॉल की अगर हम बात करें तो लॉन्ग वॉल यहाँ से यहाँ हमारे पास इतना है सेंटर टू सेंटर, ठीक है। अगर इसमें से हम वॉल थिकनेस जो है उसको डिडक्ट करते हैं तो हमारे पास बच गया इतना पोर्शन, ठीक है। इतने पोर्शन में से भी हमें वॉल की थिकनेस डिडक्ट करनी पड़ेगी एक बार, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी दो बार वॉल्स हैं तो वही ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली ये भी सेम हो जाएगा, तीन वॉल्स हैं इसीलिए यहाँ पे भी वॉल है और डोर को तो वैसे ही हमने डिडक्ट करना है, तो हम टू टाइम्स वॉल थिकनेस को डिडक्ट कर सकते हैं। ये मैं खुद बना रही हूँ, ऐसा नहीं है कि कोई ऐसे पर्टिकुलर फार्मूला है, ये हम देख के साथ साथ में फार्मूलाज बना के हम सॉल्व जल्दी जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा two times wall thickness centre to centre inside के लिए, तो ये आ जाएगा लॉन्ग वॉल के लिए आ जाएगा थ्री, शॉर्ट वॉल भी थ्री है और ये ये वाली भी शॉर्ट वॉल थ्री है। ये आ जाएगा, ये है टू टाइम्स वॉल थिकनेस यानी कि eight point six minus two times zero point three, तो ये आ गया हमारे पास एट पॉइंट ज़ीरो। और इनसाइड के लिए शॉर्ट वॉल की अगर हमें लेंथ देखनी हो तो ये तो सामने ही यहाँ यहाँ से इतने पोर्शन पे करना होगा, तो मतलब ये वर्टिकल की जितनी लेंथ होगी और यहाँ पे भी जितनी लेंथ होगी इतनी ही हमारी शॉर्ट वॉल वन की और शॉर्ट वॉल टू की भी होगी, ठीक है। फिर उसके बाद आती है हमारे पास डिडक्शन वेट, इसकी जो विड्थ है, विड्थ तो होगी ऐसे ही चलेगी, ये नहीं होगी विड्थ, और हाइट जो है और डेप्थ जो है ये सेम हो जाएगी इनके लिए, इनसाइड के लिए भी। क्वांटिटी हमारे पास आ जाएगी सेवेंटी टू, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ये आ जाएगी क्वांटिटी। फिर उसके बाद है हमारे पास डिडक्शंस जो है विंडो ओपनिंग और डोर ओपनिंग की जो है हमें डिडक्शन करनी पड़ेगी यहाँ पे। पर यहाँ पे अगर हम देखें इनसाइड से भी प्लास्टर किया है, आउटसाइड से भी प्लास्टर किया है, इसका मतलब है हमें टू टाइम्स डिडक्ट करना पड़ेगा, डोर को भी और विंडोज़ को भी टू टू टाइम्स करना पड़ेगा। फोर डोर्स हैं और फोर ही विंडोज़ हैं तो हम एट एट लिख देते हैं इसको, ठीक है, ये आ जाएगा। फिर उसके बाद वन पॉइंट वन हमारे पास इनकी लेंथ थी डोर की और विंडो की लेंथ जो है, विंडो विंडो की लेंथ है हमारे पास वन पॉइंट टू, डोर की लेंथ है वन पॉइंट वन, ठीक है, ये आ गया। फिर उसके बाद हमारी जो विड्थ है इसको हमने ऐसे ही ले लिया और इनकी हाइट जो है हमें पता है टू पॉइंट वन और वन पॉइंट फोर।
टू पॉइंट वन है डोर के लिए और विंडो के लिए वन पॉइंट फोर है। विंडो मैंने ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। फिर इसकी जो क्वांटिटीज़ निकलेंगी ये हो जाएंगी हमारे पास 18.48 और ये आ जाएगा 13.44 और ये आ जाएगा 256.98, ठीक है। यहाँ पे भी एक चीज़ नहीं है तो ये मीटर स्क्वायर में, या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं स्क्वायर मीटर, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है, ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको कैलकुलेट करेंगे। Thank you.